हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है MK Academy में। मैं बोल रहा हूं महेश सिंह और आज हम आपको कराने जा रहे हैं रीजनिंग के अंदर Top 10 क्वेश्चन जो कि बार बार पूछे जाते हैं एग्जाम के अंदर, जैसे कि Railway NTPC का जो एग्जाम आने वाला है उसमें, और SSC के जो हमारे एग्जाम चल रहे हैं, दिल्ली कांस्टेबल और CPO के जो आने वाले एग्जाम हैं उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो वीडियो को स्किप ना करें, वीडियो को पूरी अंत तक देखें, ठीक है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल दबाइए नई नोटिफिकेशन पाने के लिए। और आप हमें फॉलो कर सकते हैं टेलीग्राम पर, उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फर्स्ट क्वेश्चन कहता है कि निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से विषम संख्या समूह को चुनिए, ठीक है। ये चार विकल्प दिए गए हैं, तो इसमें से हमें देखना है कि हमारा विषम कौन सा है, विषम, ठीक है। तो फर्स्ट ए ऑप्शन हम देखते हैं। ए ऑप्शन हमारा भाई इसमें वन रेशो एट दे रखा है, ठीक है, यानी एक अनुपात आठ। तो भाई एक की क्यू करते हैं तो क्यू का तो मतलब क्यू ही रहता है, मगर यहाँ टू की क्यू करी है तो हमारा दो दूनी चार, चार दूनी आठ, ठीक है। और सेकंड में देखते हैं हम, तो भैया ये है तीन की क्यू, तीन तिया नौ, नौ तिया सत्ताईस, और ये है चार की क्यू, चार चौक सोलह और सोलह चौका चौंसठ। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट हमारा है पाँच की क्यू, पाँच एकम पाँच और पाँचम पच्चीस, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस। और नेक्स्ट देखते हैं छः की क्यू, छः की क्यू होती है छः छंग छत्तीस, छत्तीस छिक्का दो सौ सोलह, कितनी दो सौ सोलह, बट मगर यहाँ कितना दे रखा है इन्होंने दो सौ अठारह दे रखा है। कितना दे रखा है यहाँ इन्होंने दो और ऐड कर रखा है इसमें, ये हो गया हमारा दो सौ अठारह। नेक्स्ट देखते हैं, ये है हमारे सेवन की क्यू, ठीक है, सात सत्ते उनचास, उनचास सत्ते तीन सौ तैंतालीस। और फिर है हमारी आठ की क्यू, अट्टू बट्टू चौंसठ और चौंसठ होगा चौंसठ अट्ठे पाँच सौ बारह। तो मेरे प्यारे दोस्तों जो विषम संख्या है हमारी वो सी ऑप्शन हो जाएगा, क्योंकि ये सभी क्या है एक दूसरे की एक क्यू हैं, ये सभी जो रेशो में जो नंबर दिए गए हैं वो सभी क्यू हैं। और हमारा ये जो दे रखा है इन्होंने सिक्स, ये सिक्स हमारा दो सौ सोलह होना चाहिए था, मगर इन्होंने बट दो सौ अठारह दे रखा है, तो इसलिए ये जो विषम संख्या होगी हमारी सी ऑप्शन होगा हमारा। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये कहता है नंबर दो, किसी कोड भाषा को, किसी कोड भाषा का प्लस का मतलब मल्टीप्लाई और माइनस का मतलब प्लस और गुणा का मतलब भाग है, ठीक है, और भाग का मतलब और भाग का मतलब माइनस है तो निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर दीजिए। यानी ये हमारी इक्वेशन दे रखी है, इस इक्वेशन में हमें ये क्या है, चेंज कर देना है। ओके, चेंज किस तरीके से करते हैं भाई, ये दे रखा है सेवेंटी टू, सेवेंटी टू यानी मल्टीप्लाई की जगह पे हमें क्या लिखना है, डिवाइड लिखना है, डिवाइड नाइन, ठीक है। और माइनस की जगह हमें क्या लिखना है, प्लस लिखना है, प्लस चौदह, और प्लस की जगह हमें क्या लिखनी है, मल्टीप्लाई दो। तो is equal to में हमारा क्या आएगा, ये हमें ऑप्शन के थ्रू ज्ञात करना है। तो भाई नाइन के टेबल में नाइन से अगर इसे डिवाइड करेंगे तो ये हमारा कितना हो जाएगा, एट हो जाएगा। ओके, और फिर ये हमारा फोर चौदह, चौदह दूनी अट्ठाईस, चौदह दूनी कितने होते हैं, अट्ठाईस होते हैं। अब इनको जोड़ लीजिए आप, ये कितना आ जाएगा हमारा, आठ और आठ सोलह की छः और तीन छत्तीस, छत्तीस है ऑप्शन में, थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स है, हाँ जी, डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। यही हमारा क्या है, आंसर है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। वीडियो को लाइक करें मेरे प्यारे दोस्तों, ज़रूर आपकी लाइक करने से कुछ नहीं जाता, मगर हमें बहुत सपोर्ट मिल जाती है, हमारा हौसला एक बढ़ जाता है कि हम आगे वीडियो बनाएं इस तरीके की। तो प्लीज़ लाइक करें और कमेंट करके बताएं कि हाँ ये क्वेश्चन आपको कैसे लगे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि ए और बी दंपत्ति हैं, दंपत्ति मानी हस्बैंड वाइफ हैं, एक्स और वाई भाई भाई हैं, एक्स ए का भाई है तो वाई बी से क्या संबंधित है, क्या संबंधित है। इस तरीके के क्वेश्चन हमें कैसे किस तरीके से करने हैं, ब्लड रिलेशन के क्वेश्चन हैं। हमने क्या सभी आ, जो हमारे रीजनिंग के सारे चैप्टर थे वो हमने सारे करा चुके हैं, क्योंकि Railway NTPC और SSC सिलेबस के अकॉर्डिंग। ओके, तो मैंने क्या है उन्हों की playlist बना दी है, जितने भी मैंने चैप्टर वाइज कराए हैं, तो उस रीजनिंग के चैप्टर की आपको playlist की लिंक मैं वीडियो की डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो वहाँ से आप रीजनिंग की सारी वीडियो को देख सकते हो, कोडिंग डिकोडिंग है नी न्यूमेरिकल वाली, तो आप क्या है वहाँ से सारी वीडियो उस लिंक के थ्रू जाकर देख सकते हो। तो क्वेश्चन किस तरीके से करना है, क्वेश्चन कह रहा है वो ए और बी, भाई ए और बी क्या ये हस्बैंड वाइफ हैं। अब इसमें से ये पता नहीं है मेल कौन है और फीमेल कौन है, ये इन्होंने डिसाइड नहीं करा गया है, दंपत्ति हैं। फिर वो कह रहा है एक्स और वाई, एक्स और ये वाई जो हैं क्या है, ये भाई भाई हैं, इनका हमें क्या है, इनका हमें लिंक निर्धारित है कि ये हमारे दोनों भाई भाई हैं, तो मेल को हम प्लस से प्रेजेंट करते हैं, किससे, प्लस से, ठीक है।
अब वो कह रहा है कि एक्स ए का भाई है, एक्स ए का भाई है, भाई ये जो है एक्स जो है ए का भाई है, ठीक है। अभी भी इन्होंने क्या ये प्रेजेंट नहीं करा कि ए हमारा मेल है या फीमेल है, है तो ये हस्बैंड वाइफ, ठीक है, है तो ये हस्बैंड वाइफ, मगर अभी इन्होंने ये नहीं करा कि हाँ कि ये वो है। तो ये पूछ रहा है कि जो वाई वाई तो वाई का बी से क्या संबंध है, वाई का वी से क्या संबंध है, ठीक है। अब इसमें भाई आ गया, अब जब लिंक निर्धारित नहीं है हमारे बी का, तो हम ये कह सकते हैं भाई ये साला भी हो सकता है हमारा, ठीक है, साला भी हो सकता है, ओके, और ये देवर भी हो सकता है। अगर ये भाभी है तो देवर हुआ, अगर ये वाइफ का भैया है तो वो हुआ, ये बहनोई भी हो सकता है, ठीक है, और बहनोई को ही हम जीजा बोलते हैं तो ये जीजा भी हो सकता है। तो ऑप्शन फर्स्ट हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नंबर चार क्वेश्चन कहता है यदि n is equal to twenty eight यानी n is equal to अट्ठाईस और ओरियो और, और सेवेंटी सिक्स हो तो आप पेलिंग को किस कूट भाषा में लिख देंगे, पाल ई। तो n, n का देखते हैं, n हमारा आता है भाई फोर्टीन पर। मैंने कोडिंग डिकोडिंग में सब बहुत अच्छी तरीके से, मगर चौदह तो है नहीं, मगर अगर हम चौदह में मल्टीप्लाई करते हैं टू की तो हमारा कितना आ जाता है, ट्वेंटी एट आ जाता है। ट्वेंटी एट तो बिल्कुल सही है। अब हम ओ आर ई, भाई ओ आता है हमारा पंद्रह पर, ठीक है, और आर आता है हमारा कितने पर, अठारह पर। आर कितने पर आता है हमारा, अठारह पर आता है, ओके, और ई हमारा पाँच पर आता है। अगर इन सबको हम ऐड करते हैं तो ये होता है हमारा थर्टी एट। कितना होता है, थर्टी एट होता है। और थर्टी एट में अगर हम टू की मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि करेंगे क्योंकि यहाँ हमने टू की मल्टीप्लाई करी है, तो ये हमारा कितना हो जाएगा, सेवेंटी सिक्स हो जाएगा, ठीक है भाई। ये भी दोनों इनके क्या दोनों के रूल हमारे बिल्कुल यहाँ फिक्स बैठे हैं। तो इस तरीके से ही अब हम इसके कर लेंगे पी ए एल ई। पी हमारा कितने पर है, सोलह पर है, और ए हमारा कितने पर है, वन पर है, ठीक है। एल हमारा कितने पर है, बारह पर है, और ई हमारा कितने पर है, पाँच पर है, ठीक है। अगर हम इनको ऐड करते हैं तो ये हमारा वो उठता है सोलह और सत्रह, सत्रह पाँच बाईस, बाईस और बारह चौंतीस, यानी थर्टी फोर। और थर्टी फोर में अगर हम टू की मल्टीप्लाई करते हैं तो ये हमारा कितना आ जाता है, सिक्सटी एट, यानी अड़सठ, अड़सठ हमारा आंसर होगा। देखते हैं ऑप्शन में है, हाँ जी है, ये ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल दबाइए, <clears throat> bell दबाइए नई नोटिफिकेशन पाने के लिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कहता है कि यदि फास्ट का फर्स्ट को हेक्टेयर लिखा जाए तो सेकंड को उस कूट भाषा में किस प्रकार लिखा जाएगा। ठीक है, तो भाई सबसे पहले इनमें क्या है, सबसे पहले हम, अ, डिफरेंट देखते हैं, यानी अंतर देखते हैं, इनमें अंतर कितने कितने का है। ठीक है, अब इसमें देखते हैं F I R S T, और यहाँ देखते हैं भाई एच के टी यू वी, इनमें हमने अंतर देखा तो भाई, अ, F G H I J K R S T S U V, T के बाद you we, यानी भाई सब में क्या है, दो दो का अंतर आ रहा है। ठीक है, दो हम आगे जा रहे हैं, दो प्लस हो रहा है। ओके, सब में क्या है, दो दो प्लस हो रहा है। अब इसी तरीके से सेकंड में भी हमने क्या है, दो दो को ऐड कर देना है। क्या कर देना है, दो दो को ऐड कर देना है। ओके, अगर एस, एस से जाएंगे हम दो आगे चलेंगे तो ये हो जाएगा हमारा यू, ई से अगर दो आगे चलते हैं तो ये हो जाएगा हमारा क्या, जी, जी हो जाएगा, हम्म, जी हो जाएगा। और सी से हम दो आगे चलते हैं तो यहाँ हमारा ई हो गया, और ओ से दो आगे चलते हैं तो ये हमारा क्यू हो गया, और एन से दो आगे चलते हैं तो पी हो गया, और डी से आगे चलते हैं तो ई और एफ, यानी दो। यानी इसमें भी हमने क्या है, जो अंतर हमारा फर्स्ट के साथ होता है वही अंतर हमें सेकंड के साथ देखना पड़ता है। ओके, तो हमारा जो ऑप्शन है बिल्कुल डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। वीडियो को लाइक करते रहें, वीडियो को शेयर करें अपने फ्रेंडों पर, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, फेसबुक, व्हाट्सएप अपने फ्रेंडों को ऐड करवाइए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कहता है कि निम्नलिखित प्रश्नों में दिए गए विकल्पों में से संबंधित अक्षर को चुनिए। ठीक है, रेस्ट अनुपात क्यू पी ओ और समानुपात एम एन ओ और नेक्स्ट हमारा क्या आएगा। ठीक है, ये रेशो में हमें देख रखा है तो इसमें हमें देखना है भाई ये क्या है हमारा आर एस टी। ठीक है, आर एस टी है, इसको देखते हैं आर भाई क्यू हमारा क्या है, पी और ओ, इसमें क्या है भाई ओ है नेक्स्ट वाला, तो ये क्या है भाई, अगर हम क्यू आर भाई ये यहाँ से ऊपर से न-, नीचे से ऊपर की तरफ जा रहा है, यानी माइनस वन, माइनस वन का अंतर हुआ, और पी क्यू आर एस हम्म, तो ये हमारा माइनस का टू यहाँ से अंतर हुआ, और यहाँ टी से ओ से ओ, ओ के बाद पी क्यू आर, तो ये हमारा फोर का अंतर हुआ, ठीक है। एक अं-, एक का अंतर, दो का अंतर और चार का अंतर है, ठीक है। इसी तरीके से हमें एम एन ओ में देखना है भाई, इसमें से हमें वन माइनस कर देना है तो हमारा क्या आ जाएगा एल, ठीक है, एल हो जाएगा। और एन से हम अगर टू माइनस करते हैं, एल को टू माइनस कर दिया हमने, तो एन से टू माइनस करेंगे तो हमारा के हो जाएगा, क्योंकि एम और एल को हटा देंगे तो हमारा के आ जाएगा। और ओ में अगर हम चार माइनस करते हैं तो ये हमारा जे आ जाएगा, ठीक है। तो ये आ जाएगा एल के जे, एल के जे, एल के जे हमारे कौन से ऑप्शन में है, ए ऑप्शन में है, तो ए ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन सात हमारा कहता है, छात्र कक्षा से जिस तरह संबंधित हैं उसी प्रकार मोती किससे संबंधित है, मोती किस चीज़ से संबंधित है, ठीक है। तो इससे मैं पहले मैं आपको बता दूं मेरे प्यारे दोस्तों, जो भी हमारा बैच स्टार्ट था railway NTPC group D और दिल्ली कांस्टेबल सीपीओ एग्जाम के लिए, जो स्टेट लेवल के जो हमारे यूपी पुलिस एसआई के आने वाले हैं, उन्हों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट बैच स्टार्ट हुआ था एक सितंबर से। तो वहाँ आपको मैथमेटिक्स और रीजनिंग की क्लास कंटिन्यू चली थी। तो हमने क्या, जो भी बच्चों ने ये क्लास नहीं देख पाई है, जो पीछे रह गए, जो कमज़ोर छात्र हैं, जो तैयारी करना चाहते हैं, तो मैंने क्या है, मैथ की जितने भी हमारे सिलेबस के अकॉर्डिंग क्लास थी, उम, दस से बीस क्लासों के बीच में, तो वो वीडियो की मैंने क्या है प्ले लिस्ट बना दी है। क्या बना दी है, प्ले लिस्ट बना दी है। तो वो प्ले लिस्ट का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहाँ से आप क्या है ये सारी वीडियो देख सकते हो मैथमेटिक्स की और रीजनिंग की भी मैंने क्या है प्ले लिस्ट बना दी है, तो वहाँ से आप इन प्ले लिस्ट के थ्रू हमारा क्या है सारी वीडियो को देख सकते हो चैप्टर वाइज, ठीक है, सिलेबस के अकॉर्डिंग है वो, NTPC और SSC के सिलेबस के अकॉर्डिंग, ठीक है। जो भी बच्चे इच्छुक हों, जो अभी जीरो लेवल से जो पढ़ना चाहते हैं, वो ज़रूर इन प्लेलिस्ट के लिंक पर जाएं और सारी वीडियो का एंजॉय करें, ठीक है। तो जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या हुआ मेरे प्यारे दोस्तों। तो इसका आंसर हुआ था गले का हार, ठीक है। मोती क्या है, किसी ना किसी हार में होता है, ठीक है। गहने तो हजारियों गहने होते हैं, तो इसलिए गहने नहीं हो सकते। चांदी, चांदी क्या है, चांदी तो एक आ, उम, मेटल की, मेटल है, मेटल बोल सकते, पदार्थ बोल सकते हो। स्वर्ण यानी सोना है, तो सोने कोई पदार्थ, मगर जो गले का हार होता है, ठीक है, या ब्रेसलेट होती है हार, तो उसी में ही हम क्या है मोती को पो सकते हैं, तो है नहीं, मोती तो एक पोने वाली चीज़ है। तो इसका आंसर क्या होगा, गले का हार आंसर हो जाएगा, ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कहता है कि निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से लुप्त अंक को ज्ञात करना है। भाई लुप्त अंक को ज्ञात करना है। यहाँ है वन, यहाँ है फोर, यहाँ है फिफ्टीन, यहाँ है हमारा सिक्सटी फोर। तो यहाँ हमें देखना है कि हमें क्या करना है, ठीक है। अगर हम इनका अंतर देखते हैं तो भाई यहाँ अंतर आ गया हमारा थ्री का। अगर यहाँ अंतर देखते हैं तो यहाँ हमारा ग्यारह का आ गया। यहाँ देखते हैं तो यहाँ हमारा फोर्टी नाइन का आ गया। अब यहाँ हम देखें तो किसका अंतर देखें, क्योंकि कोई सीरीज तो बन नहीं रही। अब सीरीज नहीं बन रही है तो हमें क्या देखना है, अभी हमें देखना है भाई वन से अगर फोर की तरफ जाएं तो हम क्या करें। अगर वन में हम मल्टीप्लाई करते हैं टू की और प्लस टू को ऐड कर देते हैं तो हमारा कितना हो जाता है, ये फोर हो जाता है, ठीक है, क्योंकि दो एकम दो, ठीक है, दो एकम दो और प्लस टू, प्लस टू करना है, फोर नहीं, ठीक है। तो ये हमारा कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। और फिर हमें क्या नेक्स्ट जाने के लिए हमें क्या करना ही पड़ेगा, फोर में मल्टीप्लाई करेंगे कितने की, भाई फोर में मल्टीप्लाई करी हमने कितने की, तीन की, और भाई प्लस तीन ही ऐड कर दिया। भाई यहाँ दो दो की कर रहे तो यहाँ तीन तीन की करनी पड़ेगी, तो कितना हो गया, चार तिया बारह, बारह और तीन पंद्रह, आ गया पंद्रह। अब पंद्रह से चौंसठ की ओर जाने के लिए पंद्रह में हमें मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी कितने की, फोर की, और प्लस कितना जोड़ना पड़ेगा, फोर, पंद्रह चौका साठ और चार चौंसठ। अब इसी तरीके से जो नेक्स्ट नंबर है हमारा आएगा चौंसठ में हमें मल्टीप्लाई करनी है प्यारे बच्चों कितने की, फाइव की, और हमें क्या है फाइव ही ऐड करना है, ठीक है, फाइव की मल्टीप्लाई करनी है और फाइव ही ऐड करना है। चौंसठ पंजे होते हैं बेटे तीन सौ बीस, और तीन सौ बीस में पाँच जोड़ेंगे तो तीन सौ पच्चीस आ जाएगा। तीन सौ पच्चीस देखिए आपके ऑप्शन में है, तीन सौ पच्चीस बिल्कुल है जी, सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो तीन सौ पच्चीस ही हमारा क्या है, आंसर है। ओके, आप हमें टेलीग्राम पर फॉलो कर सकते हैं और एफ बी पर हमें आप लॉगिन कर सकते हैं, उसका लिंक भी दे रखा है। टेलीग्राम पे आपको डेली नोटिफिकेशन, करंट अफेयर के क्वेश्चन और जो भी हमारे क्वेश्चन, कुछ थॉट, नई हिस्ट्री, जियोग्राफी, हर तरीके के क्वेश्चन आपको अपडेट होते रहते हैं पर दिन, और वीडियो के लिंक आपको वहाँ से मिल जाते हैं। तो आप हमारे टेलीग्राम को ज़रूर फॉलो करें, उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। उस संख्या युग्म का चयन करें जो दो संख्या एक दूसरे से संबंधित नहीं है, क्योंकि दिए गए संख्या युग्म में संख्या संबंधित है। ठीक है, जिस तरीके से ये हमारा ऊपर वाला इन्होंने दे रखा है, ये क्या है, इकतीस इकतीस का स्क्वायर करेंगे तो ये हमारा आ जाएगा नाइन सिक्स वन, ठीक है। इकतीस का स्क्वायर करेंगे तो ये हमारा कितना आ जाएगा नाइन सिक्स वन। इसी तरीके से हमें सारे ऑप्शनों में देखना है कि ये किसका स्क्वायर है। भाई चौबीस छः सौ के स्क्वायर नहीं हो सकता, ठीक है, तो ये हमारा क्रॉस हो गया। बीस का स्क्वायर होता है फोर हंड्रेड, ये भी नहीं हो सकता, अठारह का भी नहीं हो सकता। अगर हम सत्ताईस का देखते हैं तो सत्ताईस का होता है हमारा सात सौ उनतीस, ठीक है, क्योंकि भाई सत्ताईस का स्क्वायर करोगे तो ये हमारा कितना जाएगा सात सौ उनतीस आ जाएगा, ठीक है। बच्चों आपको स्क्वायर और क्यू कम से कम स्क्वायर तो आपको हंड्रेड तक याद कर लेने चाहिए और क्यू आपको कम से कम फिफ्टी तक। आपको क्या है, हमारे जब टेलीग्राम को आप ज्वाइन करोगे वहाँ से आपको हंड्रेड के क्यू और हंड्रेड के स्क्वायर देखने को मिलेंगे, तो उन्हें वहाँ से भी आप याद कर सकते हो। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन हमारा ये है कि एक ही पासे को दो अलग-अलग स्थितियों में दिखाया गया है। यदि संख्या एक निचले बोर्ड पर है तो उसी उपले बोर्ड पर कौन सी संख्या होगी। इसमें क्या करना है मेरे प्यारे दोस्तों, पासा तो दे रखे हैं, चलो पासा बना लेते हैं भाई। पासा, ये हमारा पासा बन गए भाई, ये हमारे क्या है पासा बन गए। यहाँ है हमारा फाइव, यहाँ है हमारा थ्री और यहाँ है हमारा सिक्स, और दूसरे में हमारा क्या है, यहाँ फोर है, यहाँ थ्री है और यहाँ टू है, ठीक है। जब दो तरीके के इस तरीके के उन्होंने पासे दे रखे हों भाई ना घबराना मत, ये हमने थोड़ा वैसा बना दिया, पूरे डायग्राम बना के नहीं बनाए। तो इसमें क्या है, जब हमें इस तरीके के दो दे रखे हों तो भाई इसमें कॉमन देखते हैं, कॉमन हमारा यहाँ थ्री है और भाई यहाँ थ्री है। भाई इसको क्या है, हम एंड क्लॉक वाइज घुमा लेते हैं, ठीक है। जिस तरीके से हमारी क्लॉक घूमती है उस तरीके से हम इसको घुमा लेते हैं। ये हमारा कर रहा थ्री, थ्री से आगे हमारा सिक्स है, सिक्स के बाद हमारा फाइव है, इस तरीके से ये घूम रहा है। नीचे वाला देखते हैं, ये थ्री है, थ्री के बाद में क्या है फोर है और फोर के बाद में क्या है यहाँ टू है, ठीक है। तो इसमें ये बोलते हैं कि ये दो जो हैं अपने आपस में क्या हैं, विपरीत हैं। विपरीत माने इसके छः के पीछे हमारा चार होगा और चार के पीछे छः होगा, इसीलिए पाँच के पीछे दो होगा और दो के पीछे पाँच होगा। जो ये हमारे तीन आए हैं, दोनों तीन तीन आए हैं, तो वो पूछा था संख्या एक ही निचली बोर्ड पर क्या होगा। भाई ये एक ही ही चीज़ है, एक हमारा बचा, एक के नीचे हमारा क्या है तीन है और तीन के नीचे क्या है एक है, तो इसलिए ऑप्शन हमारा तीन हो गया। एक के नीचे क्या होगा तीन होगा, ठीक है, क्योंकि एक के नीचे तीन है और तीन के नीचे एक होगा, क्योंकि ये एक दूसरे के विपरीत में होते हैं, तो इसलिए हमारा तीन ऑप्शन हो जाएगा।
तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये थे आज के हमारे टॉप टेन क्वेश्चन रीजनिंग के। आपको क्या है, हम per day top ten question reasoning के और top ten question reasoning mathematics के आपको पर डे आपको मिल ही रहे हैं। जो भी हमारे एग्जाम चल रहे हैं, dda के पटवारी का एग्जाम हमारा स्टार्ट हो चुके हैं और SSC phase 8 के एग्जाम चल रहे हैं। CPO का हमारा एग्जाम स्टार्ट होने वाला, दिल्ली कांस्टेबल का आपका नवंबर के लास्ट में एग्जाम मिलने को मिल रहा है। तो आप वीडियो का आनंद लें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप हमारे चैनल पे थे तो बेल दबाइए नई नोटिफिकेशन पाने के लिए, और आप हमें फॉलो कर सकते हो टेलीग्राम पर, उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। ओके, तो आज के लिए इतना ही, thank you.